नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंख खना हुमियोपेथी क्लीनिक के इस प्रोग्राम में स्वागत है आज साथियों लोग बात करेंगे मेडिकल टर्म में मरीजों द्वारा सबसे कॉमनली इस्तमाल करने वाले वर्ड के विशय में, शब्द के विशय में और वह है अलर्जी, तमाम मरीज आते हैं डॉक्टर साब अलर्जी हो गई यह अलर्जी हो गई, वो अलर्जी हो गई, ऐसे अलर्जी हो गई, वैसी हो गई, इस चीज से हो गई, उस चीज से हो गई, तमाम लेकिन allergy word उसमें होता है तो आज हम लोग discuss करेंगे allergies के विशे में और आपको बताएंगे कि कैसे आप इससे निप्टें, कैसे आप इसका निदान करें सबसे पहले साथियों जान लेते हैं allergy होती क्या है allergy साथियों आपका जो body होता है उसका एक defensive system होता है, immune system होता है कभी क्या वक्त आता है कि आपका body hypersensitive हो जाता है, तो जब आपका external कोई infection आता है या वो infection नहीं भी होता है कोई भी allergen होता है जो वास्तव में जिसको आपको allergy नहीं cause करनी चाहिए लेकिन आपका immune system उसके लिए hypersensitive response रखता है उस hypersensitive response में जो इस्थितियत्पन होती है उसी को allergy कहते है suppose कीजिए किसी को milk products allergy है तो जब आप से milk products का intake करा, तो जो body का immune system है उसने जो antibodies बना रखे हैं उन्होंने उस पर attack कर दिया और इसको मरीज ने आके गा milk allergy है तो यह जो body immune का hypersensitive response होता है allergen के विरूद में इसी से उस्थित्पन condition को allergy कहते है इसमें साथियों एक बहुत important बात होती है कि यहाँ जो है कभी बहुत जल्दी develop हो जाता है body में कभी या सालों में होता है एक partial होता है उस इस्थिति में आपके शरीर में allergy moderate होती है और अगर ज़्यादा response डिवेलाप हो जाता है पूरी तरह तो इसको ज़्यादा हो जाती है यह जो process होता है बीच का कि allergy डिवेलाप होने के लिए जो antibodies generate हो रहे हैं उनको जो immune system जो release करता है उनको पूरा डिवेलाप होने के बीच जो process होता है उसको sanitization कहते है यहाँ एक बहुत time taking process होता है बात कर लेते हैं साथियों इसके symptoms की allergy में साथियों जिस तरह के allergy वैसा symptom अगर आपके जो है वो nasal allergy है तो चीकों का symptom हा गया अगर आपके articularia है तो इसकिन में आपके बल जा गए अगर आपके मच्छर के काटने से आपके allergy हो जाती तो उस तरह की लाली होगे मच्छर ने काटा और भारी घाओ बन गया भारी वो scales आ गया भारी चकत्ता बन गया तो इस तरह का different different manifestations होते हैं बात कर लेते हैं साथियों इसका एक symptom में एक इस्टिती और होती है इसको कहते है एनफाइलेक्सिस यहां आपको जानकारी होनी चाहिए यहां एक बहुत life-threatening serious condition, medical condition होती है जो कि allergies में होती है जैसे क्या होता है हम लोग आम तोर पर allergies को बहुत हलके में लेते हैं कि allergy है तो है लेकिन allergy के में अगर यहां condition आपके chronic condition develop हो गई तो यहां life-threatening होती है जिसमें आपके unconsciousness भी आ जाती है आप भी होश हो जाते हैं आपका BP भी low हो जाता है आपको pain बहुत पर जाता है और आपको तकलीफे होती है और एक medical emergency के आप entitled होते हैं तो इस word को अगर आपके किसी भी चीज़ की allergy है तो आप इस word को वश ध्यान में रखें बात कर लेते हैं साथियों उसके कारणों की इसका कारण साथियों जैसा हमने बताया कि जब आपके कोई allergen आता है आपका body का जो immune system होता है वो उसको बाहरी particle एक intruder के रूप में एक दुस्मन के रूप में recognize करता है और आपका immune system IgE जो immunoglobin होते हैं वहाँ antibodies release करते हैं और यह antibody उस vicious infection को पहचानते हैं कभी यहाँ जल्दी पहचान लेते हैं कभी इनको पहचानने में वक्त लगता है कभी महीनों का कभी सालों का लेकिन यह पहचानते हैं जित्ता जादा पहचानते हैं उतना जादा आपको इसका बुरा response आता है तो जब यहाँ पहचान लेते हैं के रूप में विभिन विभिन जिस तरह का अलर्जन उस तरह का मनिफेस्टेशन उस रूप में आपके सामने आते हैं इसकी साथियों इसी लिए डाइगनोसिस के लिए डॉक्टर आईजीई का टेस्ट कराता है कभी आपको allergies रही होंगी तो डॉक्टर ने IgE टेस्ट चरूर कराया होगा या immunoglobin होते हैं जो की blood में release होते हैं और यही प्रतिरोजा च्छमता जो सरीर की है यही आपका antibody बनाके आपको सही करने वाली चीज को कश्ट के रूप में आपके सरीर में दे देते हैं आजकल एक नया दौर है आजकल बच्चे sprouts और जिने कहते हैं life foods इनको कम prefer करते हैं और चौकलेट को ज़्यादा prefer करते हैं और हमने देखा है कि बहुत से संस्थानों में दिन में भूख लगती है तो लोग एक चौकलेट खा लेते हैं अब वो लोग अलाकि बहुत अच्छी चीज नहीं है लेकिन एक बात रखने की बात है तो बहुत लोग जिनको चौकलेट पसंद है और वो चौकलेट नहीं खा पार है चौकलेट खाने से उनको allergy होती तो वो क्या करें या उन्हें फेदर से अलर्जी होती है तो क्या करें पंक जो होते हैं अगर आपको चॉकलेट से अलर्जी यानि चॉकलेट खाने से आपको विविन प्रकार की सरीर में दिकते हैं सेच टाइम हैसूस होने लगती हैं तो सुस्थिति को ठीक करने की बहुत कारगर दबा सल्फर है आप सल्फर वन एम की तीन खुराग पच-पच मिनिट के फासले पर वीकली ले लें आप देखेंगे कि आपकी जो चॉकलेट के खाने वाली ऐलर्जी है वाँ खतम हो गई और आप ठीक हो गए यह दबायती आपके एलर्जी के विशेह में अगर आपके मन में कोई क्वेरी हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वेरी को लिख सकते हैं या फिर हमारे वाट्साइप नंबर 94-15-786-3303 पर अपनी क्वेरी को वाट्साइप कर सकते हैं हम कोशिश करेंगे आपको संतोर चनल जबाब दे पाएं उमीद करेंगे इन दमाओं से आपको अलर्जी में फायदा हो आपको यह वीडियो साथियों पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा अपने चैनल को अन्हे लोगों को सब्सक्राइब करने के लिए प्रेद करिएगा और बेल नोटिफिकेशन बटन क्लिक करके सबसे पहले निया वीडियो योही प्राप्ट करते रहिएगा आपका साथियों इती देर हमाई साथ रहने के लिए साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साथ वाद साथ बहुत बहुत साथियों इती है कर दो